हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका Target for IQ में। कैसे आप लोग? देखिए दोस्तों, UP pcs-j Mains और Bihar civil judge mains के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं इस वीडियो में आप लोगों को करा रहा हूँ और थोड़ी लंबी वीडियो होगी तो प्लीज़ लास्ट तक देख लीजिएगा। टॉपिक आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फैक्ट और के साथ साथ मैं एक स्टोरी तौर पर आप लोगों को इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूँ और काफ़ी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने सेलेक्ट करके इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। जो भी लोग पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थाम लुआंग गुफा जो काफ़ी न्यूज़ में रहा था, इसमें क्या है, उत्तरी थाईलैंड स्थित थाम लुआंग गुफा देश के जूनियर फुटबॉल टीम के सदस्य जो बारह बच्चे थे और उसमें कोच भी सम्मिलित थे, जो तेईस जून 2018 को अट्ठारह दिन, अट्ठारह दिनों तक फंसे रहे थे, ठीक है। और इसमें गुफा के अंदर ये लोग घूमने गए थे और वहाँ फंस गए थे, अचानक बाढ़ आ गई थी। और फिर ये लगभग आठ देशों के दर्जनों भर लगभग नब्बे गोताखोर विशेषज्ञों ने की सहायता से इन्हें दस जुलाई को सुरक्षित निकाला गया था। यह टीम गुफा को देखने के लिए उसमें प्रवेश किया गया था। जो गुफा थी उसे देखने के लिए यह टीम अंदर गई थी, जो बच्चे थे, किंतु उसी समय भारी बारिश आ गई थी और पानी गुफा के अंदर भर गया था। आप लोगों को पता है। ये फैक्ट आपको लिखने हैं। फिर बाद में आपको फैक्ट लिखना है कि इसके बचाव अभियान में चीन, अमेरिका, ब्रिटेन, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत ने भी सहयोग प्रदान किया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आप लोगों के लिए आ सकता है। याद रहे ये तीन पॉइंट आपको लिखने हैं। उत्तरी थाईलैंड बारह बच्चे थे कोच सहित, ठीक है, गोताखोरों की थी और डेट जरूर याद कर लें, ठीक है। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर नेक्स्ट टॉपिक के और डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों के पास टाइम बहुत कम है, बहुत से लोगों को अभी टॉपिक्स नहीं मिल पा रहे हैं या बहुत टाइम कम है, तो क्योंकि पंद्रह दिन मुश्किल से बचे हैं आप लोगों के मेंस के यूपी वालों के लिए, और बिहार का अभी मान लीजिएगा एक महीना बचा है, तो वो बिहार और यूपी वाले जो भी कैंडिडेट हैं, जो भी मेंस लिख रहे हैं, वो मेरा paid group ज्वाइन कर सकते हैं। याद रहे वो paid group है, जो भी मटेरियल होगा वो हिंदी में होगा, बट ईजी लैंग्वेज में आप लोग उसे ईजिली कर सकते हैं। paid group का नंबर डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया, आप चाहें तो इस नंबर से भी पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह तीन सौ चौदह पर व्हाट्सअप करके मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है द इंग्लिश पेशेंट। ये क्या है? श्रीलंका मूल के कनाडाई कवि और उपन्यासकार माइकल ओंडाटेस की रचना द इंग्लिश पेशेंट को गोल्डन बुकर पुरस्कार प्रदान किया। एक होता है मान बुकर जो अन्नावन को मिला है, जबकि ये गोल्डन बुकर पुरस्कार है। ये गत पाँच दशकों में बुकर पुरस्कार जीतने वाले सर्वश्रेष्ठ कृति माना जाता है और इस उपन्यास पर बनी फिल्म में वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में नौ ऑस्कर पुरस्कार भी प्राप्त हुए थे, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार देख लेंगे।
नेक्स्ट है पीस मिशन 2018। तो रूसी शहर चेल्याबिंस्क में 22 से 29 अगस्त 2018 में रूस, भारत, पाकिस्तान, चीन, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान और कजाकिस्तान, ये किर्गिस्तान है। इसमें कितने देश हैं? इसमें पूरे के पूरे सात देश, आठ देशों ने भाग लिया मिशन पीस में, ये याद रखें। और संयुक्त युद्ध अभ्यास किया गया जिसका नाम था पीस मिशन 2018, इसका नाम दिया गया है, ठीक है। और भारत और पाक इसमें पहली बार पार्टिसिपेट इस युद्ध में कर रहे हैं, यानी अंतर्राष्ट्रीय मिशन में युद्ध अभ्यास करेंगे। भारत और पाक पहली बार किसी अंतर्राष्ट्रीय मिशन में युद्ध अभ्यास पहली बार करें, ये भी याद रखें। आठ देश थे इसमें, कौन कौन से देश थे मैं आप लोगों को बता दूं, रूस, भारत, पाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान और कजाकिस्तान, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं, इनमें से आपको लिखने आने चाहिए और एमसीक्यू में भी नेक्स्ट अपकमिंग जो एग्जाम है उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए फिर नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं। इस टॉपिक में बात करने वाले हैं फीफा वर्ल्ड कप 2018 के बारे में। आप लोगों को लिखने के लिए आ सकता है। प्रीवियस पेपर में अगर जेगी देखें तो वहाँ पर दो हज़ार अट्ठारह सोलह के ओलंपिक खेल्स के बारे में पूछ लिया गया था। तो एक टॉपिक आप लोगों के लिए स्पोर्ट्स से भी आने वाला है, जैसे एशियन गेम्स हो गए, कॉमनवेल्थ गेम हो गए या, या हमारा फीफा वर्ल्ड कप हो गया। तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप देख लेंगे। फ्रांस फुटबॉल का विश्व चैंपियन बना, तो आपको फीफा वर्ल्ड कप 2018 के बारे में लिखना है। 16 जुलाई को फ्रांस ने क्रोएशिया को चार दो से हराकर विश्व फुटबॉल कप अपने नाम किया। इससे पूर्व फ्रांस ने अट्ठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठानवे में विश्व कप जीता था। क्रोएशिया उन्नीस सौ अट्ठानवे से ही इस खेल में भाग लेना प्रारंभ कर दिया था और तब वह फ्रांस से ही फाइनल दो एक से हारा था, ठीक है। इस बार इंग्लैंड के सेमीफाइनल में हराकर फाइनल में पहुंचा था फ्रांस, जबकि तीसरे स्थान के लिए फ्रांस से सेमीफाइनल में पराजित बेल्जियम ने इंग्लैंड को हराकर तीसरा स्थान प्राप्त किया था। याद रखें रूस में इसका आयोजन हुआ था, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये एग्जाम के लिए बिल्कुल मोस्ट टॉपिक है। अगर बात करें time person of the year 2018 तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके लिए लिखने के लिए आ सकता है, वो है जमाल खगोसी, वेरी इंपॉर्टेंट है। ये क्या थे, मशहूर टाइम मैगजीन ने सऊदी अरब के पत्रकार जमाल खगोसी को सम्मान देने के लिए 2018 के time person of the year इन्हें चुना गया। ये टॉपिक आप लोगों के लिए लिखने के लिए आ सकता है। तो मैगजीन ने ये सम्मान खगोसी सहित चार पत्रकारों और एक अखबार को दिया है। बता दें कि सऊदी, सऊदी पत्रकार जमाल खगोसी अमेरिकी नागरिक थे। उन, इनकी इसी साल अक्टूबर माह में इस्तांबुल दूतावास में हत्या कर दी गई थी। ये चीज़ आपको याद रखें, इस्तांबुल दूतावास में इनकी हत्या कर दी गई थी। खगोसी को सम्मान देते हुए मंगलवार को मैगजीन ने कहा था कि सच, उन्होंने सच में कीमत चुकाने वाले चार पत्रकारों को एक अखबार का सम्मान दिया है। खगोसी के अलावा ये चारों पत्रकार और भी थे, लेकिन आपको सिर्फ जमाल खगोसी के बारे में ही लिखना है, ये मैं आप लोगों को बता दूं।
उनके नाम है फिलीपींस के पत्रकार मारिया रेसा, रूटर्स के रिपोर्टर वालोन क्योफ सोई ओक जो एक म्यांमार के जेल में बंद है, ठीक है, और एक कैपिटल गैजेट को दिया गया है। ये पाँच थे, चार पत्रकार और एक अखबार का नाम, ठीक है। और मैरीलैंड ने एनोफलो एनाफोलिस स्थित कैपिटल गैजेट का स्टाफ भी सम्मान में शामिल है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अब क्या था इसमें, जून में गोलाबारी हुई थी उन पाँचों लोगों पर, जिसमें से कमाल खगोसी मारे गए थे और इन्हें 2018 का पर्सन ऑफ द ईयर भी चुना गया है, ठीक है। और ऐसा पहली बार है कि मर कि किसी मरने के बाद time person of the year चुना गया, यानी मरणोपरांत time person of the year पहली बार ये चुना गया है, ये भी आप लोगों को पॉइंट जोड़ देना है। कुछ करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, जैसे द बॉम्बे प्लान किसकी है, blueprint for economic raise resurgence Sanjay Baru एवं मेघनाथ देसाई की, इसमें देश के प्रारंभिक आर्थिक विकास नीति का वर्णन किया गया है। नो स्पिन शेन वॉर्न के ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर हैं, उनकी बायोग्राफी है। दूसरी है इंडिया एंड पाकिस्तान, ये है never set arts Avtar Singh Bhasin इसमें ने इसमें भारत और पाकिस्तान के मध्य विवादों का वर्णन किया है। India added 2025 and beyond Bimal Jalan की है, वेरी इंपॉर्टेंट है, आरबीआई के पूर्व गवर्नर है, ठीक है। The last girl my story of captivity and my fight against the Islamic State Nadia Murad, तो आपको पता ही है 2018 में नादिया नादिया मुराद और मुक्वेगे जो कांगो के हैं, उन्हें दोनों को संयुक्त रूप से नोबल पीस अवार्ड मिला है 2018 का, ठीक है। और इन्होंने इसमें बताया कि I S I S के कैसे उत्पीड़न का इन्होंने वर्णन बताया है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप नोट कर लेंगे, वीडियो पुश करके इन्हें ज़रूर नोट कर लें, इनमें से आप लोगों के लिए लिखने के लिए आ सकता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको। इनकी पीडीएफ आप चाहिए तो आप telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर मैं इन्हें डाल दूँगा। और बाकी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, क्योंकि सारे वीडियोस के सारे टॉपिक्स के वीडियो तो मैं बन नहीं सकते हैं, बाकी मैं पूरा फुल्ली paid group चला रहा हूँ, जो भी स्टूडेंट्स छूट रहे हैं, काफ़ी लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, तो उसे जल्दी से जल्दी आप लोग कर लीजिएगा, और क्योंकि आप लोगों को सेलेक्टेड टॉपिक्स वहाँ पे मिल जाएंगे और आपके एग्ज़ाम के लिए वो बेहतर होगा। तो चलिए फिर नेक्स्ट टॉपिक की ओर डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करेंगे इम्पोर्टेंट दिवस के और उनकी थीम की, क्योंकि पिछले पेपर्स में मैंने देखा है इम्पोर्टेंट दिवस के बारे में लिखने के लिए आ गया था, साथ में उनकी थीम्स। तो यहाँ पर जो मैंने हाईलाइटर कर रखे हैं सिर्फ वही पढ़ेंगे। तीन दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस है और इसकी जो थीम थी वो थी empowering persons with disabilities and encouraging inclusiveness and equality, ठीक है। नेक्स्ट है एक दिसंबर विश्व एड्स दिवस बोलते हैं इसकी, और इसकी जो थीम थी उसका था नो नो योर स्टेटस।
ठीक है, उसके बाद हम करेंगे विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर को होता है। शिक्षा का अधिकार का मतलब एक योग्य शिक्षक का अधिकार, इसका थीम थी। ये थीम आप लोगों के लिए लिखने के लिए आ सकती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद करें अट्ठारह जुलाई को, तो अट्ठारह जुलाई को होता है नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस, गरीबी के खिलाफ कार्रवाई इसकी थीम थी। विश्व जनसंख्या दिवस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ग्यारह जुलाई को, इसकी थीम थी family planning is a human rights, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। उसके बाद विश्व योगा दिवस इक्कीस जून को, योगा फॉर पीस इसकी इस वर्ष की थीम थी, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बात करें विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को आप लोगों को पता होगा, और इस बार की जो थीम थी वो थी बीस beat plastic pollution, beat plastic pollution इस वर्ष की थीम थी, याद रखें। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस वेरी इंपॉर्टेंट है, और इसकी जो थीम थी nurse a voice to lead health is a human rights, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक छूट गया मेरे से, ये सत्रह मई को है वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसकी थी नो योर नंबर्स, ठीक है, इसकी जो थीम थी। उसके बाद विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को, प्लास्टिक प्रदूषण खत्म करो एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन इसकी थीम थी। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस, सार्वभौमिक स्वास्थ्य पहुंच हर व्यक्ति के लिए हर जगह, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाईस मार्च को विश्व जल दिवस, नेचर फॉर वाटर इसकी थीम थी। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस इक्कीस March, forest and sustainable cities very important है। उसके बाद वेरी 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 इंपॉर्टेंट जो आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च की, और इसकी थीम थी the time is now rural and urban activities transforming women women's lives, ठीक है, इसकी ये बारी इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ये तो आना ही आना है, मतलब आप इसको देख लेना एक बार ढंग से। दूसरा अंतर्राष्ट्रीय मतदाता दिवस, राष्ट्रीय मतदाता दिवस पच्चीस जनवरी को है, सुगम निर्वाचन यानी एसेसिबल इलेक्शंस यहाँ पर है। विश्व नेक्स्ट है विश्व मानवाधिकार दिवस दस दिसंबर को मनाया जाता है, आपको पता ही है ह्यूमन राइट्स डे। तो चलो समानता, न्याय एवं मानव गरिमा के लिए खड़े हो जाओ, इसका मोटो थीम है, ये आप लोग याद रखेंगे, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। विश्व मृदा दिवस पाँच सितंबर को है, ग्रह की देखभाल भूमि से शुरू होती है, ठीक है। और एक दिसंबर दो को जो मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस है, एड्स दिवस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार, इसकी ये थीम थी। तो फ्रेंड्स ये जो मैंने हाईलाइटर बताई है सिर्फ आप इन्हीं को तैयार कर लें, क्योंकि वैसे तो बहुत सारी हैं लेकिन आप लोग परेशान हो जाओगे, जो मुझे सेलेक्टेड लगी वो चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी इस वीडियो के थ्रू। और आई होप आप बिल्कुल पसंद आ रहा होगा। वीडियो अगर पसंद आ रही तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दें, अपने फ्रेंड्स के भी जो भी मेंस की तैयारी करें शेयर कर दें, और जो लोग इंटरेस्टेड हैं ग्रुप ज्वाइन करने में, बिकॉज फ़ायदा आप लोगों को होने वाला है, एक छोटी सी एक फ़ीस है और बाकी आप लोग उसको बहुत ईजिली यहाँ से कवर कर सकते हो पेपर फर्स्ट के लिए।
फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए बिम्स्टेक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रोहिंग्या शरणार्थी इनके लिए आप तैयार कर लें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों को मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। तो ये बिम्स्टेक हो गया, रोहिंग्या शरणार्थी हो गया, इनको तैयार कर लें अच्छे से। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, साथ में कमेंट करके मुझे बताएं। Thank you so much all of you, bye bye, take care.